नीतीश मंत्रिमंडल का विस्तार होने वाला है और ये खबर जैसे ही महागठबंधन के तमाम नेताओं के कानों तक जाती है, सब में होड़ मच जाता है कि अब हम भी मंत्री बन सकते हैं। चलो उन तमाम नेताओं से मुलाकात कर ले जो हमारा पैर भी नीतीश कुमार से कर दे, जो नीतीश कुमार का सबसे करीबी हो, जो नीतीश कुमार को कह दे कि इसको मंत्री बना दीजिए तो नीतीश कुमार फौरन उसको मंत्री बना दे। और अब जेडीयू के साथ साथ तमाम दूसरे दलों के नेता भी जेडीयू के बड़े नेता यानी ललन सिंह से मुलाकात कर रहे हैं कि ललन सिंह अगर नीतीश कुमार से पैरवी करेंगे तो हम मंत्री बन जाएंगे। और अब इस संदर्भ में महागठबंधन के तमाम नेता जेडीयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष से मिलने आ रहे हैं और अभी जेडीयू कार्यालय में Congress के विधायक, महिला विधायक जो हैं वो ललन सिंह से मिलकर गई हैं और ललन सिंह से मुलाकात करने के बाद वो क्या कुछ कह रही हैं वो हम आपको बताएंगे। लेकिन उसके पहले नमस्कार, मेरा नाम शशांक पांडे है, आप जनता जंक्शन पर मुझे देख रहे हैं, कैमरे के पीछे विशाल खड़े हैं। और अब हम आपको बताते हैं कि Congress की महिला विधायक जेडीयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष से मिलने आई थी। जी हाँ, Congress की महिला विधायक नीतू सिंह की तस्वीर ये, और ये जेडीयू कार्यालय में जेडीयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह से मुलाकात करने आई थी। कारण ये बता रही हैं कि हम बस यहां से गुजर रहे थे, महागठबंधन की सरकार है तो सोचे इनसे मुलाकात कर ले। लेकिन असलियत तो ये है कि ये चाहती हैं कि ललन सिंह इनकी पैरवी नीतीश कुमार से करे, ताकि नीतीश कुमार भक्त चरण दास, जो कि Congress के बिहार Congress के प्रभारी हैं भक्त चरण दास, उनसे कहें कि आप नीतू सिंह को अपने यहां से मंत्री बनाइए। देखिए कैसे ये गेम हो रहा है कि Congress की महिला विधायक जेडीयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष के पास आती है कि आप मेरी पैरवी मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से करिए, और नीतीश कुमार भक्त चरण दास को कहेंगे कि आप अपने पार्टी से नीतू सिंह को मंत्री बनाइए। नीतू सिंह इसलिए भी गई नीतीश कुमार से बात करने के लिए क्योंकि Congress में दो महिला विधायक, एक महिला विधायक को मंत्री बनाया गया है और दूसरी महिला विधायक चाहती है कि उन्हें भी मंत्री बनाया जाए। जब पत्रकारों ने उनसे सवाल किया कि आप Congress की विधायक जेडीयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष से मिलने आई हैं, ये कोई छोटी बात नहीं है। वो कह रही हैं कि आप इसे बढ़ा चढ़ा कर बता रहे हैं, ये बहुत साधारण बात है कि मैं यहां से गुजर रही थी तो मैंने देखा कि जेडीयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष की गाड़ी लगी हुई है, तो मैंने सोचा उनसे मुलाकात कर ले। अब नीतू सिंह से एक सवाल कि आपको कैसे पता कि जेडीयू अध्यक्ष ललन सिंह की गाड़ी जेडीयू कार्यालय में लगी हुई है और आप उनसे मुलाकात करने गई। बंद कमरे में बातचीत हुई और बातचीत में कहा यह जा रहा है कि मंत्रिमंडल के बारे में बातचीत हुई है। नीतू सिंह ललन सिंह को कह रही है कि आप मेरी पैरवी मुख्यमंत्री से कर दीजिए क्योंकि मुझे भी मंत्री बनने का शौक है। लेकिन पत्रकारों से ये ये भी कह रही हैं कि अभी तो हम पहली बार विधायक बने हैं और अभी हमारे यहाँ हमारे पार्टी में ऐसे बहुत सारे विधायक हैं जो कई बार से विधायक हैं, तो अभी उनकी बारी है। लेकिन नीतू सिंह मन ही मन चाहती हैं कि नीतीश कुमार को बिहार Congress के प्रभारी भक्त चरण दास से बात करें कि हम आपको दो मंत्री पद दे रहे हैं, उसमें से एक मंत्री जो है वो नीतू सिंह को आप बना दीजिए। लेकिन नीतीश कुमार भक्त चरण दास के पास पहले से ही पैरवी कर चुके हैं। पैरवी किसका? विजय शंकर दुबे का। जी हाँ, विजय शंकर दुबे, याद करिए विजय शंकर दुबे नीतीश कुमार जब महागठबंधन में गए थे 15 से 17, उस समय उन्हें मंत्री बनाया गया था और बताया ये जाता है कि विजय शंकर दुबे नीतीश कुमार के बेहद करीबी हैं। नीतीश कुमार चाहते थे कि जब महागठबंधन की सरकार बनी और मंत्रिमंडल का विस्तार हो रहा था, उस समय नीतीश कुमार ने कहा था तेजस्वी यादव से कि मंत्री मंत्री वाला पद तो हम लोग बांट लिए, अब बचा विधानसभा का अध्यक्ष वाला पद वो Congress को दे देते हैं और Congress से विजय शंकर दुबे को विधानसभा का अध्यक्ष बना दिया जाता है। लेकिन तेजस्वी यादव इस बात से सहमत नहीं हुए और उसके बाद अध्यक्ष वाला पद अपने पास रख लिए। और अब नीतीश कुमार चाहते हैं कि विजय शंकर दुबे को मंत्री वाला पद दे दिया जाए, लेकिन Congress के तमाम विधायकों में ये होड़ मची है कि हमें भी मंत्री बनना है, हम भी मंत्री बनना चाहते हैं। इसीलिए कहा यह जा रहा है कि अगर Congress में किसी एक को मंत्री बनाया जाएगा तो Congress में टूट हो सकती है। इसलिए बड़े नेताओं को और प्रभावशाली नेताओं को मंत्री बनाया जा रहा है जिनका प्रभाव है पार्टी में, और जो लोग ये कर सकते हैं कि जब अगर उनको मंत्री नहीं बनाया जाए तो वो सरकार गिरा सकते हैं, इसलिए वैसे वैसे नेताओं को मंत्री भी बनाया जा रहा है। अब देखने वाली बात यह है कि नीतू सिंह की पैरवी जो है वो ललन सिंह मुख्यमंत्री से करते हैं या नहीं, और जब मुख्यमंत्री तक पैरवी पहुंचेगी तो क्या मुख्यमंत्री भक्त चरण दास से बात करेंगे, और जब भक्त चरण दास तक बात पहुंचेगी तो क्या भक्त चरण दास नीतू सिंह को मंत्री पद देने के लिए मानेंगे? ये तमाम सवालें हैं और इन तमाम सवालों के जवाब अब तो मंत्रिमंडल के विस्तार होने के बाद ही पता चलेगा। बहरहाल इस खबर में इतना ही। बने रहे हमारे साथ और देखते रहे Janta Junction.